जीबी पंत यूनिवर्सिटी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें इन्होंने लिखा है updates regarding the process of admission to UG program. Friends, सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे दिया है, उत्तराखंड में कोविड नाइन्टीन की मौजूदा स्थिति को ध्यान में रखते हुए जीबी पंत विश्वविद्यालय ने उन सभी कैंडिडेट को यूजी प्रोग्राम में प्रवेश के लिए परमिशन दे दी है जिन्होंने 2020-2021 सेशन में यूजी प्रोग्राम के लिए आवेदन किया है। यूजी प्रोग्राम जैसे BVSc, animal husbandry, BSc agriculture, BSc community science, BVSc and BTech food technology. इनमें जो एडमिशन होगा आपका वो होगा on the basis of their merit in intermediate, intermediate के मेरिट के अकॉर्डिंग और इक्विवेलेंट एग्जाम। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है it is also decided that the percentage of marks secured in the following subjects at intermediate और equivalent level will be considered for preparing the merit list of the candidates. आपकी जो क्लास ट्वेल्थ के जो मेन सब्जेक्ट हैं उनके मार्क्स को कैलकुलेट करके उनके परसेंटेज निकाली जाएगी, उसी हिसाब से मेरिट लिस्ट बनेगी। जैसे यहाँ पे दिया है, तीन ग्रुप दिए हैं, ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री। इसमें क्या है, फर्स्ट जो ग्रुप वन है उसमें जो है आपके जो मेन सब्जेक्ट वो होने चाहिए आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, उसके मार्क्स कैलकुलेट करेंगे और उसी से परसेंटेज निकाल के मेरिट बनेंगे। और सेम यहाँ पे ग्रुप टू में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स दे रखा है, उनके मार्क्स कैलकुलेट करेंगे और उसी हिसाब से मेरिट बनेगी। नंबर ग्रुप थ्री में यहाँ पे दे रखा है three best scored agriculture subject, जिनकी क्लास ट्वेल्थ में एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है उनके three best scored agriculture subject को जोड़े जाएंगे, उसी के हिसाब से परसेंटेज, उसी के हिसाब से मेरिट बनेगी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है जिन अभ्यर्थियों ने पहले आवेदन किया है अगर वह new mode of process of admission में इंटरेस्टेड नहीं है तो वह अपना नाम वापस ले सकते हैं, मीन्स वह अपना नाम कटवा सकते हैं और साथ ही वह अपना फ़ी रिफंड के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, आपको जीबी पंत यूनिवर्सिटी की वेबसाइट में जाके लॉगिन करना है अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड के थ्रू। लॉगिन करने की जो डेट है वो है आपकी एक अगस्त से लेके पंद्रह अगस्त के बीच में आपको लॉगिन करके अपना नाम कटवाना है और साथ ही फ़ी रिफंड के लिए अप्लाई करना है। अगर एक बार आपका नाम कट गया तो 2020-21 सेशन में यूजी प्रोग्राम के लिए आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा है the candidates who have not applied yet and are interested to apply with the new mode of the process. ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक अप्लाइड नहीं किया, अगर वो इंटरेस्टेड हैं यूजी प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए मेरिट बेस में, तो वो अपना एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं जीबी पंत यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट में जाके।
ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो डेट है वो है आपकी 1 अगस्त 2020 से लेकर 15 अगस्त 2020 के बीच में वह अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे दिया हुआ है the candidates who have already applied, जिन्होंने यूजी प्रोग्राम के लिए पहले आवेदन किए हैं and are interested to going with the new mode of process, अगर वह मेरिट बेस में एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो उन्हें क्या करना है, अपनी मार्कशीट क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट उन्हें स्कैन करके अपलोड करना है और साथ ही अपने मार्क्स जो आपके मार्क्स आए हैं मेन सब्जेक्ट के वो आपको वहाँ पे फिल करने पड़ेंगे। मार्कशीट अपलोड के लिए आप क्या करेंगे, जीबी पंत यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट में अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने की जो डेट है वो 1 अगस्त 2020 से लेके 15 अगस्त 2020 के बीच में आपको स्कैन करके अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है 15 अगस्त के बाद आप अपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर सकते। The merit list for all applicant will be prepared after getting desired information by the last date 15/8/2020। 15 अगस्त 2020 तक का आप जो भी अपनी इंफॉर्मेशन, जो भी अपने मार्क्स और मार्कशीट अपलोड करोगे उसको देख के जो मेरिट बनेगी उसकी एक लिस्ट तैयार की जाएगी। वो लिस्ट वेबसाइट में अपलोड कर दी जाएगी 15 अगस्त 2020 के बाद में। और यहाँ पे लिखा हुआ है the candidate are advise to visit website of the university regular. आपको समय समय पर जीबी पंत यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे विजिट करते रहना है फॉर फर्दर आगे की अपडेट के लिए। अगर आपको कोई फेक कॉल आती है फॉर एडमिशन से रिलेटेड तो आप उसे बिल्कुल अवॉइड करिएगा। अब मैं आपके लिए एक नई वीडियो बना के लाऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा new mode of process of admission के बारे में, पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा कि कैसे आपको मेरिट बेस्ड एडमिशन के लिए अप्लाई करना है। तो उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करना है। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करिएगा और इम्पोर्टेंट लगे तो और भी अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करिएगा, वो आपको दिल से थैंक्स कहेंगे और साथ ही हमारा मोटिवेशन भी बने रहता है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।